All of you, स्वागत है आपका समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की जो श्रृंखला चल रही है क्लास की। तो आज उसी श्रृंखला में जो है हम भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था से संबंधित प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को यहाँ पे देखेंगे। तो आप लोग प्लीज़ सेशन को जो है शेयर कीजिए एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, R O, A R O, U P P C S, B E O या फिर UPPCS के द्वारा आयोजित किसी भी एग्जाम में, तो उन सभी प्रश्नों को जो है हम यहाँ पे इसी क्लास में करेंगे। तो फर्स्ट है भारत का संवैधानिक विकास से रिलेटेड क्वेश्चन। हम फिलहाल संविधान निर्मात्री सभा में जाने के निर्णय के अलावा अन्य किसी बात से ऐसे बंधे नहीं है। उपयुक्त कथन है एम ए जिन्ना। ये जिन्ना का कथन है, बीईओ एग्जाम 2003 में आया था। वह अधिनियम जिसके द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया था, यह था 1813 का चार्टर अधिनियम। UPPCS RO ARO mains exam 2017 में आया था ये क्वेश्चन। ब्रिटिश भारत में जहां 1937 में भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना, वह बंगाल और पंजाब में। 1935 के अधिनियम के तहत कराए गए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त किया था बंगाल में। ब्रिटिश सरकार का वह अधिनियम जिसने पहली बार भारत में शिक्षा के लिए 1 लाख रुपए दिए थे, तो वो था चार्टर अधिनियम 1813। भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाने वाला अधिनियम था चार्टर एक्ट 1833। केंद्र में द्विसदनीय विधायिका की व्यवस्था की गई थी 1919 के अधिनियम के द्वारा। एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन भारत में लागू किया गया था 1935 के अधिनियम के द्वारा। वह अधिनियम जिसके फलस्वरूप भा-, बर्मा भारत से अलग हुआ था गवर्नमेंट्स ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत। एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और स्थायी अवयव नहीं है देश के लिए लिखित संविधान। भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है लॉर्ड रिपन को। भारतीय संविधान के बृहत होने का कारण है इसमें संघ तथा राज्य सरकारों का संविधान। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने के ने, नेहरू के नेतृत्व में अंतिम सरकार का गठन जो हुआ था सितंबर 1946 में। संविधान को एक मतलब भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था 22 जनवरी 1947 को। संविधान सभा द्वारा सभा का गठन, कार्यप्रणाली एवं विभिन्न समितियों से संबंधित प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन आए हैं उनको देखते हैं। भारत के संविधान सभा की जो है अंतिम बैठक की सही तिथि है 24 जनवरी 1950। संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के पहले अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन अधिवेशन में की अध्यक्षता की थी तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने। उन्नीस सौ उनतालीस में यह घोषणा कि सांप्रदायिक एवं अन्य समस्याओं के न्याय संगत समाधान का एकमात्र तरीका संविधान ही है, यह कथन था महात्मा गांधी का। ये क्वेश्चन जो है यूपीपीसीएस जे में 2016 में पूछा गया था। भारत का संविधान सभा का गठन किया गया था कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत। संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था 9 दिसंबर 1946 को। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया था डॉक्टर वी एन राव को। भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया था बी एन राव ने। संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। भारतीय संविधान को संविधान सभा का अंगीकृत किया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था जनवरी 22 उन्नीस सौ सैंतालीस को। यानी कि भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को लगा समय था दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। भारतीय संविधान के विषय में यह कथन कि भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक संतुलन स्थापित करता है, संबंधित है के सी वियर का। संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था, यह कथन है ऑस्टिन का। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या थी पंद्रह। चैप्टर थ्री, संविधान पर विदेशी प्रभाव। मुझे इस आरोप के संबंध में कोई क्षमा नहीं मांगनी है कि संविधान के प्रारूप में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के एक बड़े भाग को पुनः उत्पादित कर दिया गया है। यह कथन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा गृहीत की गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। भारतीय संविधान में सन्निहित मूल अधिकारों की अवधारणा ग्रहण की गई है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लिया गया है आयरलैंड के संविधान से और भारत की संघात्मक व्यवस्था प्रभावित है कनाडा के संविधान से। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है रूस के संविधान से। संविधान सभा ने राष्ट्रीय गीत को अपनाया है 24 जनवरी 1950 को। संविधान की प्रस्तावना और उद्देशिका से संबंधित क्वेश्चन। संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप है, लागू नहीं किया जा सकता। भारत के संविधान की प्रस्तावना में न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व के जितने प्रकारों का उल्लेख किया गया है वे हैं तीन, पाँच, दो, एक। भारत के संविधान की प्रस्तावना में दो शब्द समाजवादी एवं पंथनिरपेक्ष जोड़े गए उन्नीस सौ छिहत्तर में। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य के स्थान पर संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य पढ़ा जाने लगा बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं थे समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णन नहीं है आर्थिक स्वतंत्रता का। इस बाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देश्य का संविधान का भाग है बम्बई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया मामले में।
भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है यूएसए के संविधान से। भारतीय संविधान में संविधान की आत्मा कहा जाता है तो उद्देशिका को। भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है संविधान की प्रस्तावना। भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है। भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबंधित करता है संविधान की प्रस्तावना। भारतीय संविधान की प्रस्तावना का भाग नहीं है राजनीति और भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो है उल्लिखित नहीं है धार्मिक न्याय। भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है साम्य, साम्यवादी राज्य। संविधान में अनुच्छेद, अनुसूचियां एवं विभिन्न भागों से संबंधित अब तक के पूछे गए क्वेश्चन। तो भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान किस राज्य में लागू होते हैं? त्रिपुरा में। भारतीय संविधान का भाग सोलह संबंधित है कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंधों से। भारतीय संविधान में है तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, बारह अनुसूचियाँ। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को निम्न अनुच्छेदों और के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय के समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई अनुच्छेद चौदह और सोलह से। भारतीय संविधान का छुआछूत उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद सत्रह। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पच्चीस का संबंध है धर्म की स्वतंत्रता से। भारत के संविधान के अंतर्गत कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध करता है अनुच्छेद चौबीस। भारतीय संविधान का अनुच्छेद चालीस राज्य को सार्थक कदमों हेतु परामर्श देता है ग्राम पंचायतों के गठन के संबंध में। भारतीय संविधान में उद्योगों के प्रबंधन में कर्मकारों की भागीदारी का प्रावधान दिया गया है अनुच्छेद तैंतालीस ए से, यानी कि एक सम, एक समान सिविल संहिता का प्रावधान संविधान में है अनुच्छेद चवालीस में। भारतीय संविधान में भारत की नीति निदेशक नीति जो है विदेश नीति से संबंधित है अनुच्छेद इक्यावन। राष्ट्रपति की पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता दी गई है अनुच्छेद सत्तावन में। भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाने की प्रक्रिया वर्णित है अनुच्छेद इकसठ में। भारतीय संविधान में यह उपबंध के मत बराबर होने की दशा में लोकसभा मत का, लोकसभा अध्यक्ष मत का निर्णायक होगा, वह उसका प्रयोग करेगा, उस यह उपबंधित है अनुच्छेद सौ में। भारतीय संविधान में धन विधेयक को परिभाषित किया गया है अनुच्छेद 110 में। भारतीय संविधान में न्यायालयों का द्वारा संसद की कार्यवाही की जांच करना प्रतिबंधित किया गया है अनुच्छेद 122 में। भारतीय संविधान में उच्चतम न्यायालय को उसके द्वारा दिए गए निर्णय अथवा आदेश के पुनरावलोकन हेतु अधिकृत करता है अनुच्छेद 137। भारत में सुधारात्मक याचिका उच्चतम न्यायालय में दाखिल की जा सकती है अनुच्छेद 142 द्वारा। राज्यों में संविधान जो है विधान परिषद के सृजन हेतु अपनाया जाता है अनुच्छेद 169 में वर्णित प्रक्रिया यानी कि एक सौ उनहत्तर। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास यानी कि 249 संबंधित है राज्य सूची के विषयों के संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से। क्षेत्रिक संबंध, संबंध का सिद्धांत संबंधित है अनुच्छेद 245 से।
भारतीय संविधान में अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत। भारतीय संविधान में यह कथन कि विधि के प्राधिकार के बिना न कोई कर लगाया जा सकता है और न ही एकत्रित किया जा सकता है, अनुच्छेद दो सौ पैंसठ से संबंधित है। भारतीय संविधान में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की स्वतंत्रता नियमित की गई है अनुच्छेद 19 क्लॉज वन डी ई तीन सौ एक एवं 301 से 307 द्वारा। भारतीय संविधान के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया है 312 में, अनुच्छेद 312 में। लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए आरक्षण प्रावधान संविधान में के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद दो सौ, तीन सौ इकतीस में, तीन सौ इकतीस में है। भारतीय संविधान में राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिबंधित प्रतिनिधित्व का जो है प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 333 में। भारतीय संविधान में यह व्यवस्था है कि राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा के शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयत्न करेगा या की गई है अनुच्छेद 350 का में। भारतीय संविधान में आपात स्थिति की घोषणा संबंधित है अनुच्छेद तीन सौ बावन से। भारतीय संविधान में प्रावधानों के अंतर्गत संशोधन किया जा सकता है तीन सौ अड़सठ से। भारतीय संविधान में विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधानों का प्रावधानों का उल्लेख है अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में। भारतीय संविधान के तीन सौ इकहत्तर के अंतर्गत विशेष प्रावधान किया गया है महाराष्ट्र तथा गुजरात राज्य के लिए। भारतीय संविधान की अनुसूची में राज्यों के नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है पहली अनुसूची। समवर्ती सूची का विषय है आपराधिक मामले। यदि भारत संघ एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान में अवश्य संशोधित किया जाना चाहिए पहली अनुसूची को। संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है। इसमें राज्यसभा में स्थानों का आवंटन। भारत के संविधान में राज्य सूची से सम्मिलित नहीं है आपराधिक दंड प्रक्रिया संहिता। विवाह या विवाह विच्छेद और गोद लेना संविधान की सातवीं अनुसूची में सम्मिलित किए गए हैं समवर्ती सूची में। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची थर्ड समवर्ती सूची शामिल है दंड प्रक्रिया। सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार उल्लिखित है सातवीं अनुसूची में। विधायी शक्तियों का केंद्र तथा राज्यों के मध्य वितरण संविधान में उपबंधित है सातवीं अनुसूची में। वे विषय जिन पर केंद्र व राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती हैं उल्लिखित है समवर्ती सूची में। आर्थिक नियोजन भारतीय संविधान में सम्मिलित है समवर्ती सूची में। राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु सम्मिलित किया गया है तो नौवीं अनुसूची को। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची संबंधित है पंचायती राज से। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने का, किए जाने वाले कार्य वर्णित हैं ग्यारहवीं सूची में। भारतीय संविधान को विभाजित किया गया है बाईस भागों में। भारतीय संविधान का भाग सोलह अनुच्छेद तीन सौ तीस से तीन सौ बयालीस तक संबंधित है लोकसभा में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आरक्षण और एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रतिनिधित्व से। संविधान का भाग छठा जो है भाग सिक्स संबंधित है राज्य से। संविधान हमारे संविधान में तीन सोपान और पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है तो भाग नौ में संघ का नाम और अधीनस्थ क्षेत्र संबंधित है अनुच्छेद एक से।
नागरिकता संबंधित है अनुच्छेद पाँच से और विधि की समझ समता जो है संबंधित है अनुच्छेद चौदह से। भारतीय संविधान में विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया है अनुच्छेद इक्कीस में। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण जो है संबंधित है अनुच्छेद उनतीस से। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पच्चीस में प्रयुक्त हिंदू शब्द सम्मिलित नहीं है तो ये सम्मिलित नहीं है पारसी धर्म मानने वालों को। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची उल्लिखित नहीं है गैस। संघ सूची में जो है उल्लिखित नहीं है गैस। और उसके बाद है भारतीय संविधान ने अवशिष्ट अधिकारों को दिया है राज्य संघीय सरकार को। वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध किया गया है अनुच्छेद 117 में। भारत के संविधान में संघ राज्य संबंधों का उल्लेख किया गया है भाग ग्यारह में। भारतीय संविधान में जो है केंद्र राज्य विधायी संबंध दिए गए हैं भाग ग्यारह में। उसके बाद है भारत के बाहर, भारत के बाहर के स्थानों को तीर्थ यात्राओं का विषय प्रगणित है संघ सूची में। संविधान में यह उपबंधित है कि भारतीय संविधान को भारत का संविधान कहा जाएगा अनुच्छेद तीन सौ तिरानवे में। संविधान में संसद के किसी सदन के सदस्य का पद सदन की अनुमति के बिना साठ दिनों तक सदन की सभी बैठकों में उसके अनुपस्थित रहने के आधार पर सदन द्वारा रिक्त घोषित किया जा सकता है अनुच्छेद 101 क्लॉज फोर के। संविधान के अंतर्गत संसद के किसी सदस्य को अयोग्यता के संबंध में राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग की राय मानने को बाध्य है अनुच्छेद 103 के तहत। भारत के संविधान के अंतर्गत वार्षिक बजट पेश किया जाता है अनुच्छेद 112 के तहत। भारतीय संविधान में उच्चतम न्यायालय को अपने द्वारा सुनाए गए वर्णित निर्णय का पुनरावलोकन करने की शक्ति प्रदान करता है अनुच्छेद एक सौ सैंतीस। भारतीय संविधान में दल बदल विरोधी कानून को रखा गया है दसवीं अनुसूची में। संघ एवं इसका राज्य क्षेत्र से संबंधित क्वेश्चन। भारतीय संघात्मक व्यवस्था के संदर्भ में सही कथन है। भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्यों को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है। भारत में भाषा के आधार पर बना पहला राज्य था आंध्र प्रदेश। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन जिसके विभाजन से संपन्न हुआ है वह है मध्य प्रदेश। एक नए राज्यों के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है, एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा। भारत में एक नया राज्य सृजित करने वाले विधेयक को पारित होना आवश्यक है संसद में साधारण बहुमत से। संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत में भारत है राज्यों का यूनियन, भारत है राज्यों का यूनियन। आंध्र प्रदेश पुनर्गठन विधेयक राष्ट्रपति द्वारा जो अनुमोदित तथा हस्तांतरित किया गया मार्च 2014 में। नेक्स्ट है भारतीय संविधान के सह राज्य के रूप में प्रथम प्रवेश पाने वाला राज्य था सिक्किम। जिन राज्यों को सृजन 1960 के तहत हुआ बाद हुआ है उनका आरोही क्रम है नागालैंड, हरियाणा, मेघालय, सिक्किम।
भारतीय राज्यों के निर्माण का सही कालानुक्रम में सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड। भारत में राज्य एवं संघीय क्षेत्र प्रदेश हैं, 28 राज्य हैं तथा 8 संघ शासित प्रदेश हैं। राज्य राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश अवस्थित है करनाल एवं रोहतक। राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है संप्रभुता। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत में संघ राज्यों का प्रशासन होता है राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट है, बम्बई प्रांत को गुजरात एवं महाराष्ट्र में विभाजित किया गया था 1960 में। नागालैंड का गठन हुआ उन्नीस सौ बासठ को, झारखंड 2000, तेलंगाना का 2014 और सिक्किम बना 1975 को। भारत के संविधान का वह भाग जिसमें नागरिकता से संबंधित प्रावधान को पाते हैं तो भाग दो है। भारतीय नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों के नियम को कम नियम करने के लिए जो है नियत करने के लिए सक्षम है संसद। भारत में नागरिकता के विषय में सही है संपूर्ण भारत की एकल नागरिकता। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 के अंतर्गत भारतीय कार्डधारक प्रवासी नागरिक के रूप में पंजीकृत होने के लिए अर्ह नहीं है। वे भारतीय जो विभाजन के उपरांत पाकिस्तान प्रवासी हो गए। वह तरीका जो नागरिकता समाप्त नहीं करता, कुछ महीने के लिए दूसरे देश में यात्रा जाना। मूल अधिकार फंडामेंटल राइट से अब तक के पूछे गए प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चित प्रदान करता है अनुच्छेद 12 से 35 तक। भारतीय नागरिकों के अधिकारों को संरक्षित करने में सर्वोच्च न्यायालय की अपेक्षा बढ़िया स्थिति में है उच्च न्यायालय। केवल मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए ही परमादेश जारी कर सकता है सर्वोच्च न्यायालय। संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों को उपलब्ध कराने के लिए बाध्य नहीं करती है। पूजा की समानता मूल अधिकार नहीं है, समान कार्य के लिए समान वेतन। मौलिक कर्तव्यों को संविधान में समाविष्ट किया गया है उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। बालकों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 प्रभाव में आया। एक। उसके बाद है भारतीय संविधान में जैसा निहित है उसमें समानता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है आर्थिक समानता। भारतीय संविधान के अधीन केवल भारत के नागरिकों को ही यह अधिकार प्राप्त है। धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म या इनमें से किसी के आधार पर विभेद का या प्रतिषेध का अधिकार। आपातकालीन स्थिति में निलंबित किए जा सकते हैं मौलिक अधिकार। ग्रहण के सिद्धांत यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ इलिप्स के संबंध में है अनुच्छेद तेरह। मूल अधिकारों से असंगत या उनकी अल्पीकरण करने वाली विधियों को शून्य घोषित किया जाता है अनुच्छेद तेरह के अंतर्गत।
भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों में से नहीं है विरोध का अधिकार। विदेशी नागरिकों को मूल अधिकार प्राप्त नहीं है अभिव्यक्ति स्वतंत्रता का अधिकार। भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पाँच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, अनुच्छेद चौदह से अठारह तक। भारतीय संविधान में कानून के समक्ष समानता से संबंधित है अनुच्छेद चौदह। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को इस अनुच्छेद या अनुच्छेदों के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई है अनुच्छेद चौदह से सोलह तक। द्वितीय पीढ़ी का मानव अधिकार समझा जाता है समता का अधिकार। संविधान में प्रत्याभूत है सामाजिक समानता। शिक्षण संस्थानों में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के पक्ष में जो स्थानों का आरक्षण शासित होता है संविधान के अनुच्छेद पंद्रह क्लॉज फोर में। एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता की प्रत्याभूति प्रदान करता है अनुच्छेद सोलह क्लॉज वन, अनुच्छेद सोलह का क्लॉज टू। भारतीय संविधान में अस्पृश्यता के उन्मूलन की बात कही गई है अनुच्छेद सत्रह में। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार चार अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है अनुच्छेद उन्नीस से अनुच्छेद बाईस तक। बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा प्रदत्त है अनुच्छेद बाईस में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्कीस में सम्मिलित नहीं है मृत्यु का अधिकार। अनुच्छेद उन्नीस क्लॉज वन डी को अनुच्छेद इक्कीस से मिलाकर पढ़ने पर प्राप्त होता है विदेश यात्रा का अधिकार। जिस बाद में यह निर्धारित किया गया है कि ऋषिकेश नगरपालिका क्षेत्र के अंतर्गत अंडे बेचने पर लगाया गया निषेध संविधान के अनुच्छेद उन्नीस फर्स्ट क्लॉज फर्स्ट जी का उल्लंघनकारी नहीं है। ओम प्रकाश बनाम उत्तर प्रदेश राज्य। हमारे संविधान में एक अभिव्यक्ति अभियुक्त को दोषारोपण के कारण एवं प्रकृति के बारे में सूचित किए जाने का अधिकार की गारंटी दी गई है अनुच्छेद 22 क्लॉज वन के द्वारा। सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के अनुच्छेद 22 को एक भत्ता भद्दा दिखाई देने वाला उपबंध कहा था। एक के गोपालन बनाम मद्रास राज्य वाद में श्रमिकों को पर्याप्त मजदूरी न दिए जाने से अतिलंघित होता है अनुच्छेद तेईस। यह वह एक अनुच्छेद जिसे सर्वोच्च न्यायालय ने इस प्रकार व्याख्यापित कर दिया है कि उसमें समस्त काल्पनीय मानवाधिकार सम्मिलित हो गए हैं, वह है अनुच्छेद तेईस। भारत के संविधान में यह उपबंध है कि चौदह वर्ष से कम किसी बालक को किसी कारखाने या खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा, किसी अन्य परिसंकटमय नियोजन में नहीं लगाया जाएगा। यह उपबंधित है अनुच्छेद चौबीस में। संविधान का वह अनुच्छेद जो बच्चों के शोषण का निषेध करता है अनुच्छेद चौबीस। छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को, शिशुओं को जो है शिक्षा का अधिकार है मूल अधिकार। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 का लक्ष्य शिक्षा को मुफ्त तथा अनिवार्य बनाना है उन बच्चों के अधिकार के निहित जो प्राथमिक स्तर तक के हैं। धर्म प्रचार करने का अधिकार, सिखों को कृपाण धारण करने का रखने का अधिकार एवं राज्यों को समाज सुधार विधि निर्माण का अधिकार सम्मिलित है धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में। मौलिक अधिकारों का संरक्षक है सर्वोच्च न्यायालय। उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालयों की अधिकारिता में आते हैं मूल अधिकारों का प्रवर्तन। प्रिवेंटिव प्रिवेंटेटिव डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया, बनाकर रखा जा सकता है तीन माह के लिए। वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार है एक वैधानिक अधिकार। वह अधिकार जो वैध संवैधानिक है परंतु मूल अधिकार नहीं है, संपत्ति रखने का अधिकार। भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकता है संसद। उच्चतम न्यायालय ने यह धारणा व्यक्त की कि मूल अधिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह अपनी ज़िंदगी की रूपरेखा तैयार करने के लिए सक्षम बनाते हैं। गोलकनाथ बनाम स्टेट ऑफ पंजाब बाद में। मूल अधिकारों के प्रवर्तन के प्रयोजनार्थ संविधान के अनुच्छेद 12 के अनुसार राज्य की परिभाषा सम्मिलित माना जाता है भारतीय जीवन बीमा निगम। संविधान के अनुच्छेद 12 के अंतर्गत राज्य है दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज। मूल अधिकारों के प्रवजन के लिए शब्द राज्य में सम्मिलित नहीं है। Institute of Constitution and Parliamentary Studies संवैधानिक एक संसदीय विषयों का अध्ययन संस्थान। ऐसी विधि जिसके अनुसार जिस व्यक्ति के दो से अधिक संतानें होंगी वह पंच या सरपंच का पद धारण करने से निर्हत रहेगा, एक मान्य विधि है एवं संविधान में अनुच्छेद चौदह का अतिक्रमण नहीं करती। उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया जावेद बनाम हरियाणा राज्य के बाद में। उच्चतम न्यायालय के इस निर्णय के पश्चात संविधान संशोधन द्वारा सामाजिक तथा शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के लिए विशेष प्रावधान जोड़े गए। मद्रास राज्य बनाम चंपा चंपकम दोराईजी दोराईजन मामले में। क्रीमी लेयर का सिद्धांत जो किसी जाति के खुशहाल वर्ग को आरक्षण की परिधि से बाहर रखता है, प्रतिपादित किया गया था इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ बाद में। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार में निहित है भारत में प्रेस की स्वतंत्रता। यह निर्णय कि सरकारी कर्मचारियों को हड़ताल पर जाने का अधिकार नहीं है, दिया गया है टी के रंगराजन बनाम तमिलनाडु राज्य के बाद में। प्राग दोषमुक्ति सिद्धांत संबंधित है दोहरे पर संकट से। सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद 21 में प्रयुक्त पद विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया की व्याख्या रिजु जो है न्याय संगत एवं उच्च प्रक्रिया के रूप में की। मेनका गांधी बनाम भारत संघ बाद में। अनुच्छेद 21 में होने वाली अभिव्यक्तियों का दायरा कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया विस्तारित किया गया था मेनका गांधी बनाम भारत संघ के मामले में। भारत के राष्ट्रपति को मूल अधिकारों के कार्यान्वयन को स्थगित करने का अधिकार प्राप्त है अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के अंतर्गत। समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह में है। वाक का और स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस क्लॉज वन में है और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद ट्वेंटी फाइव में, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद थर्टी टू में। बंदी प्रत्यक्षीकरण to have the body of परमादेश we command प्रतिषेध रिट ऑफ प्रोहिबिशन अधिकार प्रच्छा why what authority.
भारत के संविधान में किसी पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन व वन्य जीवन की जो है रक्षा के प्रावधान पाए जाते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों व मूल कर्तव्यों में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद के माध्यम से श्रमिकों की प्रबंधन में भागीदारी सुनिश्चित की गई? अनुच्छेद तैंतालीस ए में। भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा को प्रोत्साहन देना सन्निहित है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। भारत के जो है संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों में नहीं जोड़ा गया था सभी नागरिकों के लिए समान आचार संहिता। राज्य के नीति निर्देशक तत्व सहज अध्ययन के लिए विभाजित किए जा सकते हैं समाजवादी, उदार, बौद्धिकतावादी तथा गांधीवाद में। भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य के विचार को सम्मिलित किया गया है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। भारतीय संविधान का वह संशोधन जो एक प्रावधानित करता है कि कोई कानून जो राज्य के उन नीति निर्देशक सिद्धांतों को जो अनुच्छेद उनतालीस बी और सी में वर्णित हैं, प्रभावी बनाने हेतु पारित किया जाए, इस कारण से निरस्त नहीं किया जाएगा कि वह अनुच्छेद चौदह और उन्नीस में प्रदत्त अधिकारों को सीमित करता है, तो वो है बयालीसवां संशोधन। ये क्वेश्चन यूपी पीसीएस मेंस 2009 में पूछा गया था। राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के बाद जोड़ा गया है मुफ्त कानूनी सलाह। भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श प्रतिष्ठापित है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है संविधान की प्रस्तावना एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना उद्देश्य है कल्याणकारी राज्य का। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को लागू करना कर्तव्य है राज्य का। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को सिद्धांतों को जो है उद्देश्य नहीं है एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना। समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अंग है। राज्य को नीति निर्देशक तत्वों में निहित है पुरुषों और स्त्रियों दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन हो। एक नीति निर्देशक तत्व है समान आचार संहिता। राज्य देश के इस पर्यावरण के संरक्षण तथा संविधान प्रयास करेगा, यह सम्मिलित है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित है मद्य निषेध। नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है सूचना का अधिकार। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में संविधान जो है शांत है प्रौढ़ शिक्षा के बारे में। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में नहीं है अस्पृश्यता का उन्मूलन। राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है चौदह वर्ष की आयु तक बच्चे का निःशुल्क शिक्षा। राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है नागरिक व गैर नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता। मूल कर्तव्य और मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, यह कथन है गलत है। नीति निर्देशक तत्वों का ऐसा चेक बताया है जिसका भुगतान बैंक की सुविधा पर निर्भर करता है, यह कथन है के टी शाह का। राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान की आत्मा है और जो संविधान के सामाजिक दर्शन को समाविष्ट करते हैं, उपरोक्त कथन है ग्रेनविल ऑस्टिन का।
मनरेगा कार्यक्रम भारतीय संविधान में लाया गया था अनुच्छेद तैंतालीस को लागू करने हेतु। संविधान के अंतर्गत काम का अधिकार पाया जा सकता है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के पीछे बाध्यकारी बल है लोकमत का। संविधान का वह भाग जो कल्याणकारी राज्य को आदर्श घोषित करता है वह है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। भारत के संविधान में जिसकी संस्तुति पर मूल कर्तव्य को जोड़ा गया है वह है स्वर्ण सिंह समिति। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया था बयालीसवें संशोधन में। भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य जो हैं सम्मिलित नहीं है ग्राम पंचायतों के गठन में सहायता करना। भारत के संविधान के भाग फोर्थ ए मूल कर्तव्य में वर्णित नहीं है अपने माता पिता और गुरुओं का आदर करना। राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। एक नागरिक के कर्तव्यों में सम्मिलित नहीं है अस्पृश्यता मिटाने की ओर प्रयास करें। मौलिक कर्तव्यों से संबंधित सही कथन नहीं है, उन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है। भारतीय संसद के निचले सदन की अध्यक्षता करता है अध्यक्ष। संसद में सरकारी विधेयक का अर्थ है संसद के दोनों सदनों में से किसी भी मंत्री द्वारा प्रस्तुत विधेयक। भारतीय राजनीतिक पद्धति के बारे में सही नहीं है राष्ट्र राष्ट्रपतीय जो है पद्धति की सरकार। एक संसदात्मक प्रजातंत्र है भारत। भारत में संसदात्मक व्यवस्था केंद्रीयता से संघवाद की ओर खिसकती है 1980 के दशक में। यह एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, इसमें संसदात्मक रूप की सरकार है और सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है। यह सभी मूल लक्षण हैं भारत में राजनीतिक व्यवस्था के। विधायिका का कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है संसदात्मक शासन व्यवस्था में। भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है अध्यक्षता अध्यक्षात्मक सरकार। गणतंत्रीय अवधारणा से संबंधित नहीं है। सर्वोच्च शक्ति एक राजा के समान एक ही व्यक्ति में निहित हो।
संघीय व्यवस्था यानी कि फेडरल सिस्टम से पूछे गए क्वेश्चन। भारतीय संविधान एक सशक्त केंद्रीकृत प्रवृत्ति वाला परिसंघात्मक संविधान है, यह कथन है सर आइवर जेनिंग्स का। भारतीय संविधान कठ, अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है, यह कथन है के सी वियर का। भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है एकहरी नागरिकता। संविधान को संघात्मकता के ढंग तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है, यह कथन है ए के अय्यर का। संघीय क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व प्राप्त है लोकसभा को। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व है एकल कार्यपालिका। कार्यकारिणी का प्रमुख राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति अपने मंत्री परिषद का चयन स्वयं करता है एवं राष्ट्रपति व्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता। ये सभी विशेषता हैं अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की। सरकारिया आयोग की संस्तुतियाँ संबंधित हैं केंद्र राज्य संबंध से। एक नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन हेतु संस्तुति करना अनन्य अधिकार है राज्यसभा का। शिक्षा एक विधि विषय के रूप में सम्मिलित है समवर्ती सूची में। सहभागी लोकतंत्र की सभी विशेषता नहीं है शक्तियों का केंद्रीकरण। केंद्र एवं राज्यों के बीच संवैधानिक वैधानिक शक्तियों का बंटवारा दिया गया है सातवीं अनुसूची में। भारतीय संविधान का वह भाग और अध्याय जो संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के बारे में है, भाग ग्यारह और अध्याय वन। भारत में संघ राज्य संबंध से संबंधित नहीं है इंद्रजीत गुप्ता समिति। संघ और राज्यों के मध्य संबंधों की समीक्षा करने के लिए गठित हुआ था सरकरिया आयोग। संवैधानिक प्रावधानों पर परंपराओं तथा व्यवहारों पर न्यायिक व्याख्याओं पर एवं बातचीत के लिए यंत्र विन्यास पर जो है निर्भर करते हैं भारत केंद्र और राज्य संबंध। बिना अनुमति संसद से साठ दिन अनुपस्थित रहने पर सांसद को घोषित किया जा सकता है अयोग्य। कावेरी नदी के जल बंटवारे का विवाद संबंधित है तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल तथा पुडुचेरी से। अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद कोई कानून बना सकती है बिना किसी राज्य की सहमति से। संसद द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन होना आवश्यक है एक माह के अंतराल में। आपातकाल में राज्य विधानसभा की अवधि बढ़ाई जा सकती है संसद द्वारा। भारत में वित्तीय आपातकाल की घोषणा की गई है कभी नहीं। भारत में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने का आधार नहीं है आंतरिक शांति को खतरा। वह अधिकार जो राष्ट्रीय आपातकाल में समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सर्वप्रथम लागू किया गया पेप्सू में, यानी कि पंजाब वाले इलाके में। संविधान के अंतर्गत युद्ध या शांति की घोषणा की निहित शक्ति निहित है राष्ट्रपति में। भारतीय संविधान के अंतर्गत आपातकाल होता है तीन प्रकार का। लोकसभा के विघटित रहने की अवस्था में अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन आपात की घोषणा उद्घोषणा का अनुमोदन अनिवार्य है राज्यसभा द्वारा और उसके उपरांत नई लोकसभा के पुनर्गठन तक यह अस्तित्व में रहेगा, जिसके द्वारा अपनी प्रथम बैठक से तीन तीस दिनों के भीतर इसका अनुमोदन होना आवश्यक है। संसद पार्लियामेंट से संबंधित क्वेश्चन। अनन्य रूप से प्रशासकीय तंत्र से संबंधित थी पॉल एपलबी रिपोर्ट्स। संसदीय संप्रभुता नहीं है भारत में। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा के द्वारा भी पारित मान लिया जाएगा यदि राज्यसभा द्वारा उस पर कोई कार्रवाई नहीं की जाती है चौदह दिनों तक। यदि उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहे हों तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि वह मत बराबरी की अवस्था में मतदान कर सकते हैं। भारतीय संसद में शामिल है राष्ट्रपति और दोनों सदन। भारत की संसद की संबंध में सही कथन नहीं है तो मंत्रिमंडल की सदस्यता निम्न सदन तक सीमित है। पार्लियामेंट द्वारा दिसंबर 1999 में निर्मित कानून के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की कानूनी आयु है अठारह वर्ष। लोकसभा और राज्यसभा में गणपूर्ति संख्या है कुल सदस्य संख्या का वन अपॉइंट टेन। संविधान की जो है विषय सूचियों में दिए गए विषयों के अतिरिक्त विषयों पर कानून बना सकती है संसद। संसद में शून्यकाल का समय है दोपहर बारह बजे से अपराह्न एक बजे तक। संसद द्वारा संसद राज्य सूची के विषय के संबंध में कानून बना सकती है यदि राज्यसभा ऐसा संकल्प पारित करती है। लाभ के पद यानी कि ऑफेंस ऑफ प्रॉफिट का जो है ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का निर्णय करेगा राष्ट्रपति एवं राज्यपाल व संघीय संसद।
संसद की बैठक एक वर्ष में होना आवश्यक है दो बार। भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियाँ सन्निहित हैं संसद में। कोई विधेयक जिसमें केवल व्यय अंतर्लिपित है और अनुच्छेद 110 में वर्णित कोई विषय उसमें सम्मिलित नहीं है, उसे संसद के किसी भी सदन में प्रारंभ किया जा सकता है। जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किया गया हो तो उस विधेयक पर अनुमति रोकने का अधिकार प्राप्त है राष्ट्रपति को। धन विधेयक प्रस्तुत होता है लोकसभा में। राज्य सूची में सम्मिलित विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में विधि बना सकती है केवल राज्यपाल। संविधान के अंतर्गत राज्यों की सीमा को परिवर्तित करने की शक्ति प्राप्त है संसद को। नए राज्यों की स्थापना करने की विधायनी शक्ति प्राप्त है संसद को। भारत के किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन अथवा उसकी समाप्ति की जा सकती है संघ राज्य विधानसभा के तत्व संबंधी संकल्प पारित करने पर संसद द्वारा। संसद में लेखा के लिए वोट आवश्यक होता है जब सामान्य बजट के समय सीमा के अंदर पारित होने की आशा नहीं होती। लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस होती है द्वितीय वाचन के समय में। भारतीय संघ की विधायी शक्तियाँ निहित होती हैं संसद में। बजट का प्रस्तुतिकरण, बजट पर चर्चा, विनियोग विधेयक को पारित करना एवं वित्त विधेयक को पारित करना, ये सभी चरण में सम्मिलित हैं समान वित्तीय विधान में। निश्चित अवधि के लिए भारतीय संविधान जो है भारतीय संचित निधि से धन निकालने के लिए संघ सरकार को अनुमति प्रदान करता है लेखानुदान। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होती है साधारण विधेयक के संबंध में। भारतीय संसद के दोनों सदनों की प्रथम संयुक्त बैठक हुई थी दहेज उन्मूलन विधेयक के संबंध में। भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिबंधित है न्यायिक समीक्षा से। लोकसभा के अध्यक्ष, लोकसभा के उपाध्यक्ष, लोकसभा के महासचिव एवं राज्यसभाओं के अध्यक्ष सम्मिलित हैं संसद के अधिकारियों में। शून्यकाल संसदीय व्यवस्था देन है भारत की। 2013 से 2014 में अंतिम क्षणों में भारत की संसद के समक्ष वापस ले लिया गया दागी विधायकों से संबंधित विधेयक। राष्ट्रपति राज्यसभा का एवं लोकसभा से मिलकर बना निर्मित होती है संसद। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए मनोनीत किया जा सकता है बारह सदस्य। वह जिसे भंग नहीं किया जा सकता पर समाप्त किया जा सकता है विधान परिषद। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य व दिल्ली और पांडिचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में। राष्ट्रपति का चुनाव संचालित किया जाता है भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा। राष्ट्रपति बनने के लिए आवश्यक उम्र है पैंतीस वर्ष। राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए आवश्यक नहीं है वह पढ़ा लिखा हो। एक संसद, सांसद अथवा विधानसभा का सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकता है, परंतु निर्वाचित होने के तुरंत उपरांत अपनी सदस्यता छोड़नी होगी। भारत के राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में यदि उपराष्ट्रपति उपलब्ध नहीं है तो राष्ट्रपति की तरह कार्य कर सकता है भारत के प्रधान न्यायाधीश। भारत के राष्ट्रपति को कार्य अवधि की समाप्ति से पूर्व ही पद से हटाया जा सकता है महाभियोग के द्वारा। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए सूचना देना आवश्यक है कम से कम चौदह दिन पूर्व। राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए छः माह में। वित्त आयोग के अध्यक्ष व संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है भारत के राष्ट्रपति द्वारा। संघ की कार्यपालिका शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित हैं अनुच्छेद तिरपन के अंतर्गत। संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है राष्ट्रपति में। भारतीय गणतंत्र का प्रमुख होता है भारत का राष्ट्रपति। लोकसभा भंग हो तो आकस्मिक निधि से धनराशि निकाली जाएगी राष्ट्रपति के आदेश द्वारा। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक आहूत की जाती है राष्ट्रपति द्वारा। भारतीय संविधान के अंतर्गत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी अनुमति रोक ले अनुच्छेद 111 के अंतर्गत। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर, घोषित करने का जो है संवैधानिक अधिकार है राष्ट्रपति को। विधि के प्रश्न पर भारतीय सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार है राष्ट्रपति को। भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में सही कथन नहीं है तो राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श को स्वीकार करना चाहिए। भारत के महान्यायवादी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक एवं राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति के द्वारा। भारत का राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर सकता है यदि खतरा है बाहरी आक्रमण का एवं सशस्त्र विद्रोह का। संविधान साधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंधित करता है अनुच्छेद 160 में। वह संवैधानिक विशेषाधिकार जो राष्ट्रपति को नहीं है, वित्तीय बिल को पुनर्विचार हेतु लौटाना। भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति है दो सौ एक सौ तेईस में। राष्ट्रपति अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है भारत सरकार अधिनियम 1935 से। राष्ट्रपति की क्षमा आदि की शक्तियाँ हैं एक न्यायिक शक्ति। बिल्कुल आरंभ से भारत के राष्ट्रपति के पद पर आसीन व्यक्तियों का एक सही क्रम है राजेंद्र प्रसाद, एम एस राधाकृष्णन, जाकिर हुसैन और वी वी गिरी। सर्वसम्मति से निर्वाचित भारत के राष्ट्रपति थे एन संजीव रेड्डी। राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है यह कथन है हृदयनाथ कुंजरू का। भारत के राष्ट्रपति से संबंधित सही कथन नहीं है। वह दोनों सदनों की चर्चा में भाग लेता है। वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता। यह उक्ति लागू होती है राष्ट्रपति पर। भारत के मुख्य न्यायाधीश जिन्होंने राष्ट्रपति के रूप में भी काम किया था, जस्टिस एम हिदायतुल्लाह। भारत राष्ट्रपति होने से पूर्व भारत के उपराष्ट्रपति पद पर आसीन नहीं नहीं रहे नीलम संजीव रेड्डी। भारत के वह राष्ट्रपति जिन्होंने लगातार दो कार्य अवधि पूर्ण की, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत का राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता है उपराष्ट्रपति की।
संसद सदस्य की अयोग्यता के प्रश्न पर निर्णय लेते समय राष्ट्रपति कार्य करेगा चुनाव आयोग के विचार विचारानुसार। शासकीय प्रशासकीय प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के अंतर्गत राज्य प्रशासकीय प्राधिकरण का गठन कर सकता है संसद। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संघ के लेखा संबंधी प्रतिवेदनों को सर्वप्रथम प्रस्तुत किया जाता है राष्ट्र भारत के राष्ट्रपति को।
भारत के संविधान के अधीन भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है अनुच्छेद 123 के अंतर्गत। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है लोकसभा के सदस्य और राज्यसभा के सदस्य। भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का संकल्प प्रस्तावित किया जा सकता है केवल राज्यसभा में। राज्यसभा का अध्यक्ष होता है भारत के उपराष्ट्रपति। भारत का द्वितीय उच्चतम प्रतिष्ठित पदाधिकारी है भारत का उपराष्ट्रपति। धन विधेयक भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? तो अनुच्छेद 110 में। राष्ट्रपति लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय को मनोनीत कर सकता है दो से अधिक अनधिक। वह प्रस्ताव जिसका प्रासंगिक संबंध संघीय बजट में है, स्थगन प्रस्ताव। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो लोकसभा व विधानसभा के प्रतिनिधियों को निर्वाचित करने अर्थात वयस्क मताधिकार का अधिकार प्रदान करता है तो अनुच्छेद 326। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व हो सकता है बीस। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी लोकसभा के प्रति। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए सदस्यों की सहमति की आवश्यक है पचास सदस्यों की। लोकसभा के जो सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं त्रिपुरा में।
लोकसभा के दो सदस्य जो हैं त्रिपुरा में निर्वाचित होते हैं। धन विधेयक पुनः स्थापित किया जाता है लोकसभा में। लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है स्थगन द्वारा, सत्रावसान द्वारा एवं विघटन द्वारा। लोकसभा के सत्र का अवसान करने के लिए प्राधिकृत है राष्ट्रपति। लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस होती है द्वितीय वाचन में। डिलिमिटेशन के बाद यूपी में निर्वाचकों की संख्या के अनुसार सबसे बड़ा लोकसभा सांसद क्षेत्र उन्नाव। 2009 लोकसभा उन लोकसभा चुनाव में निर्वाचकों की संख्या मिलियन में है 714। लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है उत्तर प्रदेश में। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा लोकसभा का अध्यक्ष। प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य होता है सदस्यों को शपथ दिलाना।
लोकसभा अध्यक्ष को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व पद से हटाया जा सकता है यदि लोकसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित कर दे। कोई विधेयक कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय करता है लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा का सचिवालय सीधे नियंत्रित होता है लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर अपने कास्टिंग वोट को प्रयोग करते हैं वोट बराबर बराबर होने के नाते। लोकसभा का स्पीकर अपना त्यागपत्र देता है लोकसभा के डिप्टी स्पीकर को संबोधित कर। लोकसभा में पुनः स्थापित किया जाता है धन विधेयक। प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे पी एम संगमा। प्रथम स्पीकर जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया जी वी मावलंकर। लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष है मीरा कुमार।
एक लोकसभा और राज्यसभा की गणपूर्ति करता है कुल सदस्य संख्या का वन पॉइंट टेन। अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण नहीं है अरुणाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर में एवं मेघालय में। लोकसभा में समान सीटें प्राप्त हैं आंध्र प्रदेश तथा पश्चिम बंगाल को। लोकसभा में बिहार को आवंटित स्थान निम्न राज्यों को आवंटित स्थानों का योग है असम तथा मध्य प्रदेश। लोकसभा के दो सत्रों के अंतराल को कहते हैं सत्रावसान काल।
लोकसभा की सामान्यतया अवधि पाँच वर्ष होती है, प्रथम बैठक के लिए नियत तिथि से। सत्रावसान से तात्पर्य लोकसभा के सत्र की समाप्ति करना। संसद के दोनों सदनों की जो है संयुक्त बैठक का पीठासीन होता है लोकसभा अध्यक्ष। भारतीय संसद की लोक लेखा समिति के चेयरमैन को मनोनीत करता है लोकसभा अध्यक्ष। राज्यसभा, भारत में राज्यसभा प्रतिनिधित्व करती है राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों का। भारतीय संसद के निचले सदन की अध्यक्षता करता है अध्यक्ष। अनुच्छेद दो सौ उनचास के खंड फर्स्ट के अंतर्गत पारित प्रस्ताव प्रवृत्त नहीं रहेगा एक वर्ष के अधिक समय के लिए। राज्यसभा के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु है तीस वर्ष। राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व दिया जाता है उनकी जनसंख्या के आधार पर। राज्यसभा के लिए निर्वाचित सदस्यों की संख्या सबसे कम है हिमाचल प्रदेश से। पहली बार एक सांसद विधायक को इस आधार पर सदन की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया है कि वे इसकी अनुमति के बिना इसकी पीठ लगातार बैठकों में अनुपस्थित रहे हैं। वह है राज्यसभा के। राज्यसभा का पदेन सभापति होता है उपराष्ट्रपति। वह सभा जिसकी अध्यक्षता अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता राज्यसभा का। लोकसभा द्वारा विचारार्थ भेजे गए वित्त विधेयक को राज्यसभा अधिकतम रोक के रख सकती है चौदह दिन तक। राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन। प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ के संबंध में सत्य कथन है। यह 1977 में अस्तित्व में आया। भारत में वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में से किसी सदन का भी सदस्य नहीं है, उसे मंत्री के पद से मुक्त हो जाना पड़ता है छः माह के बाद। नेक्स्ट है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है लोकसभा के प्रति। कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं केवल कैबिनेट मंत्री। अपने प्रधानमंत्रित्व काल में लोकसभा के सदस्य थे चंद्रशेखर। वह प्रधानमंत्री जिसने अपने कार्यकाल में संसद का सामना नहीं किया, चौधरी चरण सिंह। भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे थे चंद्रशेखर। भारत के बारहवें प्रधानमंत्री थे देवगौड़ा। उप प्रधानमंत्री पद का सृजन हुआ संविधान के प्रावधानों से हटकर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 78 में प्रावधान है प्रधानमंत्री के दायित्वों का। मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता है प्रधानमंत्री। मानव संसाधन विकास मंत्रालय में विभाग नहीं है तो तकनीकी शिक्षा विभाग। भारत में राजकोषीय नीति निर्धारित करता है वित्त मंत्रालय। भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है भारत के प्रधानमंत्री के वेतन और भत्ते। भारत के संविधान में उल्लिखित नहीं है बजट। भारत के प्रधानमंत्री का पद एक बार से अधिक समयांतराल के बाद सुशोभित किया गुलजारी लाल नंदा, इंदिरा गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी ने।
संसद की स्थायी समिति के सदस्यों को लोकसभा एवं राज्यसभा में लिया जाता है क्रमशः दो और एक के अनुपात में। प्राक्कलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल होता है एक वर्ष। संसद की लोकलेखा समिति के बैठकों में उपस्थित रहता है भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक। ध्यानाकर्षण सूचना के प्रावधान ने सीमित किया है स्थगन प्रस्ताव। भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है अविश्वास प्रस्ताव। कटौती प्रस्ताव का संदर्भित संबंध है संघीय बजट। संसदीय समिति गठित नहीं की गई है अल्पसंख्यकों कल्याण के बारे में। विभिन्न संविधान संशोधन एवं उनकी प्रक्रिया। भारतीय संविधान में प्रथम संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में। सिक्किम को विधिवत भारत संघ के एक पूर्ण राज्य के रूप में सम्मिलित किया गया छत्तीसवें संविधान संशोधन द्वारा। भारतीय संविधान के प्राधिकृत हिंदी पाठ को प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सतासी द्वारा। अनुच्छेद उन्नीस क्लॉज वन सी में सहकारी समितियाँ शब्द जोड़ा गया सतानवेवां संशोधन अधिनियम 2011। संविधान का प्रथम संशोधन जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में पारित हुआ वह संबंधित था कुछ राज्यों में किए गए कृषि व कृषि भूमि संबंधी सुधारों के संरक्षण से। बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए थे समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। संपत्ति का अधिकार समाप्त किया गया चवालीसवां संशोधन द्वारा। संपत्ति के मौलिक अधिकार को समाप्त किया गया सन 1978 में संविधान के चवालीसवें संशोधन द्वारा। एक संवैधानिक संशोधन जो मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है बयालीसवां। संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों में नहीं जोड़ा गया समान आचार संहिता। संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन उत्तरदायी हैं राज्य निर्वाचन आयोग, जिला निर्वाचन समिति व राज्य वित्त आयोग के सृजन के लिए। दिल्ली नेशनल कैपिटल क्षेत्र बना उनहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा। संविधान का बावनवां संशोधन संबंधित है दल बदल कानून से। चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की कुल सदस्य सीटों की संख्या की जनगणना के आधार पर एक कर दी गई है। यह तब तक बदली नहीं जाएगी जब तक के वर्ष विशेष के बाद पहली जनगणना नहीं होगी तो 2026 तक। लोकसभा और राज्यसभा राज्य विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण से संबंधित है सेवेंटी नाइनवा संशोधन। भारत के संविधान का तिरपनवा संशोधन संबंधित है केंद्रीय शिक्षण संस्थानों में प्रवेश में आरक्षण से। भारतीय संविधान के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है संविधान संशोधन विधेयक। भारत की सरकारी भाषा संबंधी प्रावधानों का संशोधन हो सकता है सामान्य बहुमत से। संविधान संशोधन की पहल की जा सकती है संसद के किसी भी सदन में। भारत में 2013 तक क्रियान्वयन हो चुका है 98वां संविधान संशोधन का। शिक्षा जो प्रारंभ में साम्राज्य सूची का विषय था उसे समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया बयालीसवें संशोधन द्वारा। भारत में एक नए राज्य के सृजन हेतु प्रयोजन के लिए भारत के संविधान का संशोधन पारित होना चाहिए संसद के सादे बहुमत से। संविधान में बारहवां परिशिष्ट जोड़ा गया था चौहत्तरवें संशोधन द्वारा।
योजना आयोग के उपाध्यक्ष को भारत सरकार के सरकारी वरीयता क्रम में मानव महत्व का दर्जा दिया गया है तो भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री के समान। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बासठ में शीर्षक के अंतर्गत आता है राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। जब एक ही व्यक्ति को ये दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उस राज्यपाल को संदेह जो है उपलब्धियाँ और भत्ते होंगे। इसे उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा जैसे राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करे। विधानसभा में सरकार को अपना बहुमत सिद्ध करने को कहने के लिए, मुख्यमंत्री को बर्खास्त करने के लिए ये सब शक्तियाँ जो है राज्यपाल की हैं। अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाह है जिसमें कि राज्य के विधानसभा के गठन में जो है साठ से कम सदस्य नहीं होंगे सिक्किम राज्य। पंचायतों को वित्तीय स्थिति को पुनर्वलोकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन किया गया संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा। स्वतंत्र भारत के किसी राज्य की सर्वप्रथम महिला राज्यपाल थी सरोजिनी नायडू, उत्तर प्रदेश। राज्यपाल के लिए जिन्हें बर्खास्त किया गया था रघुकुल तिलक। किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है राज्य की विधायिका द्वारा। राज्यपाल को पद की शपथ ग्रहण करवाता है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। धन विधेयक के अतिरिक्त एक विधेयक जो विधानसभा ने प्रथम बार पारित किया कर दिया हो विधान परिषद में पड़ा रह सकता है तीन माह से अधिक तक नहीं। राज्य विधानसभा में कोई भी धन विधेयक पुनः स्थापित नहीं किया जा सकता बगैर राज्य के राज्यपाल की संस्तुति के। वर्ष 1956 में पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधायिकाएँ थी पाँच। भारत के किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या सदस्य हो सकते हैं पाँच सौ। किसी राज्य की राज्य विधानमंडल है मतलब किसी राज्य की आकस्मिक निधि की स्थापना के लिए उत्तरदायी है किसी राज्य का विधानमंडल जो है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक 403 विधान विधायक हैं। और उसके बाद विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को रोक सकती है चार माह तक। विधानसभा के विघटन के बाद भी उसका स्पीकर पद पर बना रहता है। विधानसभा के विघटन के बाद गठित विधानसभा की पहली बैठक की ठीक पूर्व तक विधानसभा के सर्वोच्च सर्वाधिक सदस्य संख्या है उत्तर प्रदेश की। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान है भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में। मुख्यमंत्री से संबंधित सही कथन नहीं है तो वह राज्यपाल द्वारा औपचारिक नियुक्त कर पाता है। किसी राज्य के मुख्यमंत्री से संबंधित एक ही एक सही कथन नहीं है। राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर अपने समस्त कृत्यों का प्रयोग करते हैं। राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन एवं भत्तों का निर्धारण किया जाता है राज्य विधानसभा द्वारा। संविधान का वह अनुच्छेद जो मुख्यमंत्री के दायित्वों को परिभाषित करता है, अनुच्छेद 67। किसी राज्यों हेतु विशिष्ट उपबंध। दिल्ली की विधानसभा विधानसभा विभाजित है सत्तर भागों में। दिल्ली एनसीआर को छोड़कर भारत में संघीय क्षेत्र है छः, वर्तमान में दिल्ली को छोड़कर आठ हो गए हैं। जम्मू व कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्य अवधि होती है छः वर्ष। जम्मू और कश्मीर राज्य के कार्यकारी अध्यक्ष का पद नाम सन उन्नीस सौ पैंसठ में सदर रियासत से राज्यपाल में बदल दिया गया। जम्मू और कश्मीर राज्य के विधान विधान संविधान में छठे संशोधन द्वारा। भारत के संविधान के वे अनुच्छेद जो जम्मू कश्मीर राज्य में स्वयं जो है स्वयमेव लागू नहीं होते हैं, वे हैं अनुच्छेद एक से तीन सौ सत्तर तक। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ सत्तर संबंधित है राज्य जम्मू कश्मीर राज्य से। अनुसूचित जनजातियों के संविधान सर्वाधिक प्रतिनिधित्व निर्वाचित करता है मध्य प्रदेश। राज्यसभा जम्मू और कश्मीर विधानमंडल एवं राज्य विधान परिषद हैं, किसी भी जाति के लिए आरक्षण नहीं है। भारत में सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला केंद्र प्रदेश है उत्तर प्रदेश। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ख में विशेष उपबंध प्रावधानित है असम राज्य के लिए। भारत का वह राज्य जहाँ सामान्यतः कॉमन सिविल कोड लागू है गोवा। केंद्रीय कानूनों का संवैधानिक वैधता के संबंध में किसकी अनन्य अधिकारिता है तथा कौन भारतीय संविधान का संरक्षक है? भारत का सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट। भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब निहित याचिका को शामिल किया गया उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं पी एन भगवती। भारत का संघीय न्यायालय स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस में। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है जब न्यायालय के किसी सत्र के लिए जो है न्यायाधीशों का कोरम पूरा नहीं होता। मैं भारत में संविधान के प्रति सच्चा विधान विश्वास और सच्ची निष्ठा रखूँगा। भारत के संप्रभुता अखंडता को बनाए रखूँगा। अपने पद पर पद कर्तव्य का निर्वहन करूँगा। यह जो है शपथ किसके द्वारा ली जाती है? भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम होनी चाहिए पाँच। उच्चतम तथा उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति तथा स्थाना स्थानांतरण के लिए परामर्श प्रक्रिया के संबंध में राष्ट्रपति ने उच्चतम न्यायालय को एक अभि अभिदेशन किया है खंड फर्स्ट अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस के अंतर्गत। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन निर्धारण किया जाता है संसद द्वारा। केंद्र तथा राज्यों के विवादों का समाधान करना भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के जिस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है वह प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। भारतीय संविधान का वह अनुच्छेद जो संवैधानिक विचार विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है अनुच्छेद एक सौ चौंतीस ए को मिलाकर अनुच्छेद एक सौ बत्तीस को पढ़ाना। सर्वोच्च न्यायालय उस उच्च न्यायालय दोनों के अधिकार क्षेत्र में आता है मूल अधिकारों का संरक्षण। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के आधारभूत ढांचे के सिद्धांत को स्पष्ट किया केशवानंद भारती बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में। भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेखीय न्यायालय है। इसका आशय है कि इसके सभी निर्णयों का साक्षात साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। लाभ का पद परिभाषित हुआ है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा। अपने निर्णय को परिवर्तित करने का अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय को। भारत में संविधान की मूल संरचना बुनियादी ढांचा के सिद्धांत का स्रोत है न्यायिक व्याख्या।
हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने प्रवासी पंचाट निर्धारण निर्धारण अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी को केंद्र के पावन कर्तव्य के उल्लंघन के आधार पर असंवैधानिक घोषित किया अनुच्छेद 355 के अंतर्गत। जनहित याचिका की शुरुआत की गई है न्यायिक पहल द्वारा। भारत में न्यायिक सक्रियता संबंधित है जनहित याचिका। प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए तीन माह तक जो है बंदी बनाया जा सकता है। उच्चतम न्यायालय मूलभूत अधिकारों के अनुपालन के लिए जारी कर सकता है पाँच रिट याचिकाएँ। न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है उत्प्रेषण रिट। एक ऐसी याचिका जो न्यायालय द्वारा जारी की जाती है तथा उसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि वह अपने कार्य करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए, उस रिट को कहा जाता है मैंडमस। क्या? मैंडेमस, परमादेश। जब न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति अथवा संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु लेख जारी करता है तो उसे कहते हैं परमादेश। मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने हेतु अधिकार प्राप्त है सर्वोच्च व उच्च न्यायालयों को। नैसर्गिक न्याय की ओर ध्यान नहीं दिया जाता परमादेश रिटों में। उच्चतम न्यायालय द्वारा आज तक दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ बनी गोलकनाथ केस में। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की संपूर्ण कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी, यह विदित है भारतीय संविधान की धारा 348 द्वारा। अनुच्छेद बहत्तर एक सौ इकसठ के अंतर्गत दाखिल की गई दया याचिकाओं तथा उनकी प्राप्ति तीन माह के भीतर निस्तारित कर दी जानी चाहिए। ये व्यवस्था जो है थी शेर सिंह बनाम भारत संघ के बाद में। उच्चतम न्यायालय ने अभी निर्धारित किया है कि संप्रभुता उन्मुक्ति का सिद्धांत मूल अधिकारों के अतिक्रमण के लिए प्रतिकार आत्मनिर्णीत किए जाने की कार्यवाही में लागू नहीं होगा तो नीलवती बेहरा बनाम उड़ीसा राज्य के बाद में। सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार से कन्या भ्रूण हत्या के विरुद्ध विधि को पूर्ण निश्चित निश्चय के साथ क्रियान्वित करने का जो है निर्देश दिया था सेहात बनाम भारत संघ राज्य के बाद में। ये इम्पोर्टेंट बात है, जैसे कि उच्चतम न्यायालय ने यह अब निर्धारित किया कि कर्मी महिलाओं को यौन उत्पीड़न, लैंगिक लैंगिक समता एवं प्राण और दैहिक स्वतंत्रता अधिकारों के अतिक्रमण की कोटि में आता है। जिस बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने यह अभिनिर्धारित किया वह था विशाखा एवं अन्य बनाम स्टेट ऑफ राजस्थान एवं अन्य। उच्चतम न्यायालय ने पी ए संगमा बनाम प्रणय मुखर्जी के बाद का निर्णय किया तीन अपॉन दो मत बहुमत से। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन तथा भत्ते प्रभारित किए जाते हैं भारत की संचित निधि से। भारत के सर्वोच्च उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या वृद्धि की जाती है संसदीय अधिनियम द्वारा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति के लिए अर्हता नहीं है, उसने पैंतीस वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो। उच्च न्यायालय गठन शक्तियाँ व क्षेत्राधिकार। भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या है पच्चीस।
सबसे अधिक बेंच हैं गुवाहाटी उच्च न्यायालय की। बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता उच्च न्यायालयों की संख्या है अठा स्थापना हुई थी अठारह सौ इकसठ में। उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज की पेंशन दी जाती है भारत की संचित निधि से। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय जारी कर सकता है बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट। उच्च न्यायालय को संवैधानिक अधिकार, सांविधिक अधिकार एवं मौलिक अधिकार के अंतर्गत आते हैं परमादेश जारी करने की शक्ति। भारत में एक उच्च न्यायालय के संबंध में सही कथन नहीं है। उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल करता है। राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है तो परमा परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार। एक याचिका जो अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति को परीक्षण करती है उत्प्रेषण। प्रशासकीय प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी के अंतर्गत राज्य प्रशासकीय प्राधिकरण का गठन कर सकता है संसद द्वारा। पंचायती राज का विकास एवं संरचना। पंचायतों के संदर्भ में सही कथन है मध्यवर्ती स्तर पर एक पंचायत होगी। भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है चौबीस अप्रैल को। भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में विषय है उनतीस। जनता को विकास मूलक प्रशासन में भागीदारी के योग्य बनाना उद्देश्य है पंचायती राज का। पंचायत की अनुशंसा की गई बलवंत राय मेहता समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तावन में। पंचायतों में अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण का आधार है लिंग और जाति। ग्राम पंचायत द्वारा लगाए जाने वाला कर है स्थानीय मेलों पर कर। ग्राम पंचायतों की आय का साधन नहीं है कृषि आय पर कर। पंचायती राज सर्वप्रथम आरंभ किया गया राजस्थान में। पंचायती राज प्रणाली है स्थानीय स्वशासन। प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं पंचायत समिति के सदस्य। संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत पंचायत चुनाव कराने का निर्णय किया जाता है राज्य सरकार द्वारा। अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज भारत में सर्वप्रथम आरंभ किया गया राजस्थान से। पंचायतों की संरचना के बाबत उपलब्ध कराने को अधिकृत है राज्य का विधानमंडल। पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई थी लोकतंत्र की शक्तियों के विकेंद्रीकरण के लिए। पंचायतों व नगर पालिकाओं के संबंध में भारतीय संविधान में प्रावधानित किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में। जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित होते हैं प्रधान व पंच। स्थानीय स्तर पर स्वशासन की एवं लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण एक व्यवस्था है पंचायती राज। संविधान के अंतर्गत पंचायत में महिला के एक तिहाई प्रतिनिधित्व की गारंटी देता है अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस घ। जिस समिति की संस्तुति पर देश में पंचायती राज को लागू किया गया था उसके अध्यक्ष थे बलवंत।